सलाबतपुरा थाना अंतरगत राजाराम हाउस के कपड़ा व्यापारी को राजस्तान के ठग ने 30,64,885 रुपे की चपत लगा कर फरार हो गया होने का मामला सामने आया है पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के मताबिक परवतपाटिय स्थित रॉयल रेसिडेंसी निवासी सुनील जिगाजी चौधरी कपड़ा व्यापारी है उनकी सलाबतपुरा छेतर में राजाराम हाउस में राजाराम सिल्क मिल्क के नाम से दुकान आई है राजस्थान के जैपुर निवासी विकास मोहनलाल मेवाडा नामक ठग ने वर्ष 2019 में पीडित प्यापारी का संपर किया उसके बाद समय पर पैसो का भुगतान नहीं होने पर पीडित दुकानदार ने पैसो की मांग की तो आरोपी ने अपनी दुकान बंद कर फरार हो गए पीडित ने सलाबत पुरा थाने में राजस्थान के ठख के खिलाब दोकादड़ी का मामलत दर्श करवाया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि समय समय पर सारी टेक्स्टेल अपडेट्स आपको मिलती रहें